इनके नेताओं, रिश्तेदारों, इन सबकी ड्राइवर और मेड के नाम पे चलती दुकानों को, इन सबको सारे सिस्टम को बंद करके हमने नई पॉलिसी लगाई और बहुत पारदर्शी तरीके से हमने यहाँ पर शराब की दुकानों की नीलामी की।
हमें यही काम आता है, इसके सिवा हमने किया भी नहीं कुछ और हम कहाँ जाएंगे फिर। दूर से आए हैं, घर छोड़ के आए हैं सर, और हमारा रोजगार चला जाएगा तो हम कैसे करेंगे सर।
बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट हुआ है, बहुत ज़्यादा अभी रिकवरी कुछ भी नहीं हुई है एक प्रकार से देखा जाए तो, क्योंकि हम तो मान के चल रहे थे कि ये पॉलिसी जो दो साल के लिए डिक्लेयर है वो दो साल चलेगी, लेकिन सडनली अब ये बीच में ही बंद कर रहे हैं तो वो पूरा का पूरा लॉसेस ही है।
जो सरकारी दुकानें होते हैं उनमें इसमें स्पेस नहीं होता, इतनी वो नहीं क्वालिटी नहीं मिल पाती उनके पास में जो ब्रांड चाहिए कस्टमर को। यहाँ पे कस्टमर बहुत खुश थे, सेल भी अच्छी मिल रही थी उनको, मतलब ब्रांड भी अच्छे मिल रहे थे।
ठीक है। दिल्ली में शराब के ठेकों पर 1+1, बीयर की पेटी के साथ बोतल free जैसे बड़े डिस्काउंट्स देने वाली आबकारी नीति लंबे समय से विवादों में है। Excise department देखने वाले डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया पर इस नीति में घोटाले करने का आरोप सीबीआई ने लगाया है। आइए इस वीडियो में जानते हैं कि यह नीति क्या है, इसके हटने से शराब बेचने और खरीदने वालों को क्या नुकसान उठाना पड़ सकता है और क्या दिल्ली में शराब के नाम पर बड़े घोटाले किए गए हैं। 19 अगस्त को सीबीआई ने दिल्ली के डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया के घर पर रेड करते हुए उनका फोन, लैपटॉप जब्त कर लिया था। CBI Raid के बाद दर्ज हुई एफआईआर में मनीष सिसोदिया पर शराब की दुकानों के लाइसेंस देने में घोटाले करने के आरोप लगाए गए हैं। सीबीआई के बाद अब ED भी मनीष सिसोदिया मामले की जांच कर रही है। मगर जानना यह है कि यह शराब नीति है क्या, इसको समझिए। दिल्ली में शराब की दुकानें Excise Policy के हिसाब से चलती हैं। दिल्ली सरकार ने Excise Policy 2021-22 को पिछले साल पेश किया था, जो नवंबर 2021 में लागू कर दी गई थी। इस नई नीति के तहत दिल्ली को 32 जोन में बांटकर करीब 850 ठेके खोले जाने थे, जो सारे प्राइवेट ठेके होते। पिछली नीति में शराब की सरकारी दुकानें करीब 70% तक थीं, बाकी प्राइवेट थीं। यही वो नीति है जिसमें शराब की होम डिलीवरी, बार होटल को शराब बेचने के लिए 3 बजे तक की इजाजत और दुकान वालों को शराब पर अपने हिसाब से डिस्काउंट्स देने की भी बात कही गई थी। यानी यही वो नीति है जिसके तहत पिछले कुछ महीनों में दिल्ली के ठेकों पर एक के साथ एक बोतल free, बीयर की पेटी के साथ बोतल free या शराब पर 25% discount जैसे बड़े ऑफर्स पर लोगों ने शराबें खरीदी हैं। दिल्ली सरकार ने इस नीति को लागू करते हुए कहा था कि प्राइवेट दुकानें होने से रेवेन्यू ज्यादा मिलेगा जो सरकारी दुकानों में नहीं मिल पाता था। यह नीति इस तरह से कई महीने तक चली भी, लेकिन विपक्षी पार्टी बीजेपी लंबे समय से इसका विरोध कर रही थी। फिर आया जुलाई 2022। दिल्ली के चीफ सेक्रेटरी नरेश कुमार ने 8 जुलाई को इस पॉलिसी पर अपनी report deputy CM Manish Sisodia, CM Arvind Kejriwal और एलजी विनय कुमार सक्सेना को भेजी। इस रिपोर्ट में कहा गया था कि इस नीति में अनियमितताएं यानी इर्रेगुलरिटीज हैं।
जुलाई में दिल्ली के एलजी ने इस पॉलिसी पर सीबीआई जांच के आदेश दे दिए। एलजी का कहना था कि नई आबकारी नीति के तहत टेंडर में जानबूझकर प्रक्रियागत खामियां छोड़ी गईं ताकि लाइसेंसधारियों को अनुचित फायदा पहुंचे। इस जांच के आगे Aam Aadmi Party सरकार झुक गई और Excise Policy 2021-22 को वापस ले लिया गया। जुलाई के अंत में इसे वापस लेते हुए कहा गया कि छह महीने बाद इसे फिर से लागू किया जाएगा। अब 1 अगस्त से शराब की सारी दुकानें सरकारी होने वाली थीं, लेकिन फिलहाल इसे 31 अगस्त तक का एक्सटेंशन मिला हुआ है, यानी 1 सितंबर से सारी दुकानें शराब की सरकारी हो जाएंगी। मगर अगस्त महीने में दिल्ली में गिने चुने ठेके ही रह गए हैं। आप एग्जाम्पल के तौर पर देखिए कि साकेत की ही अगर बात करें तो जहां पहले पूरे साकेत में करीब 10 ठेके खुले थे, अब सिर्फ एक या दो ठेके खुले हुए हैं। शराब बेचने वालों का कहना है कि एमसीडी की रेट से तंग आकर कई वेंडर्स ने अपने लाइसेंस सरेंडर भी कर दिए हैं। अब सवाल यह भी है कि जिन दुकान वालों ने नए लाइसेंस लिए थे उनका क्या हाल है, वो दुकान चला पाएंगे या नहीं? इन सब सवालों पर क्लैरिटी बनती दिख नहीं रही है। आप मीडिया में लगातार बीजेपी और Aam Aadmi Party की लड़ाई की खबरें देख रहे हैं, बीजेपी के आरोप और Aam Aadmi Party के दावों को सुन रहे हैं, मगर जब सारी दुकानें सरकारी हो जाएंगी तब उन लोगों का क्या होगा जो इन दुकानों पर काम करते हैं या इन्हें चलाते हैं। ये सब जानने के लिए हमको शराब की दुकानों पर गए और उन लोगों से बात की।
सर सबसे पहले तो हमारा रोज़गार जाएगा, क्योंकि प्रत्येक शॉप पर ना दस से पंद्रह लड़के काम कर रहे हैं और हमारी जोन में बहुत सारी दुकानें और दिल्ली में तो बहुत सारी है, जिसमें से हज़ारों या कह सकते हैं पंद्रह बीस तीस हज़ार लड़कों का तो वैसे ही रोज़गार चला जाएगा और बाकी जो हमारे ऑफिसों में काम करते हैं लड़के वो भी बेरोज़गार हो जाएंगे। जब ये आया था तो देखो जी बहुत लड़कों को बेरोज़गार मिला था और ऊपर से सर सेटअप में हमारा देखो प्रत्येक दुकान में लाखों रुपए मालिकों के खर्च हुए हैं, जो मालिक हैं इनके दुकानों के उनके खर्च हुए हैं। अब ये बिल्कुल बर्बाद हो जाएगा, ख़राब हो जाएगा। सर जो नवंबर में पॉलिसी आई थी वो अच्छी थी, लेकिन अब तो सरकारी खुल रहे हैं, उसके बारे में तो सर क्या बताएं उसमें तो। सर एमसीडी से लाइसेंस लेने में भी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, क्योंकि ये लोग भी परेशान करते हैं थोड़ा बहुत, तो उसमें प्रॉब्लम होती है, लेकिन एक्साइज से डायरेक्ट लाइसेंस मिलता है, उसमें हमें कोई दिक्कत नहीं है। सर मैं मैं तो बोलना चाहूँगा सर कि ये पॉलिसी इसको कंटिन्यू कर दिया जाए और हमारा रोज़गार बच जाएगा सर, क्योंकि हमें यही काम आता है, इसके सिवा हमने किया भी नहीं कुछ और हम कहाँ जाएंगे फिर। दूर से आए हैं, घर छोड़ के आए हैं सर, और हमारा रोज़गार चला जाएगा तो हम कैसे करेंगे सर।
हमें मुनीरका वाइन शॉप के ओनर ने बताया कि उनकी 27 में से 21 दुकानें अभी चल रही हैं। इन 21 दुकानों पर करीब 800 लोग काम करते हैं, यानी वो 800 लोग और उनके परिवार 31 अगस्त के बाद से बेरोजगार होने के कगार पर हैं। हमें यह भी पता चला कि एमसीडी ने कई दुकानों को सील कर दिया था और उन दुकानों में करीब चौवन करोड़ की शराब रखी हुई है।
बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट हुआ है, बहुत ज़्यादा अभी रिकवरी कुछ भी नहीं हुई है एक प्रकार से देखा जाए तो, क्योंकि हम तो मान के चल रहे थे कि ये पॉलिसी जो दो साल के लिए डिक्लेयर है वो दो साल चलेगी, लेकिन सडनली अब ये बीच में ही बंद कर रहे हैं, तो वो पूरा का पूरा लॉसेस ही है। इतना ज़्यादा जो हमने रिनोवेशन पे लगाया है, स्टाफ रखा है, सब कुछ रखा है, अब सडनली सब कुछ क्लोज करना पड़ेगा, तो ये तो बिल्कुल अनसर्टन था।
तो नुकसान तो बहुत ज़्यादा है, इवन हमारा ही नहीं सबका है, जो इसमें आए थे नई पॉलिसी में सबका ही नुकसान है। देखो जी, हमें किसी भी सरकार से कोई लेना देना नहीं है। बिजनेसमैन जो बिजनेस करता है वो अपने बिजनेस के लिए करता है, मुनाफे के लिए करता है, लेकिन इन्होंने आपसी लड़ाई में बिजनेस को बिल्कुल ख़त्म कर दिया है। चूँकि अभी ऐसा टाइम चल रहा है कि हर हर सेक्टर में आप देख रहे हो प्राइवेटाइजेशन चल रहा है और ये दोबारा सरकारी ला रहे हैं, जिसका कोई लॉजिक ही नहीं है। अगर लाना ही था तो आपने क्लोज क्यों किया, और अगर क्लोज किया तो जब आपने दो साल के लिए पर्टिकुलर लाइसेंस दिया तो आप छः महीने में क्लोज क्यों कर रहे हो? कोई सवाल पूछे इनसे, इनके पास जवाब है नहीं। एक दिन में ही आपने ये सरकारी का कर दिया कि हम सरकारी दुकानें खोल रहे हैं, जब खोलनी थी तो आपने ये पॉलिसी लाई क्यों?
अब एक तरफ है बीजेपी के इल्जाम और सीबीआई ED की रेड्स और दूसरी तरफ है Aam Aadmi Party की सफाई। लेकिन बड़ा सवाल यह भी है कि जब इस नई पॉलिसी में सब कुछ ठीक चल रहा था तो इसे तुरंत ही वापस क्यों ले लिया गया? इस पॉलिसी में 850 ठेके खोलने की बात की गई थी, लेकिन नई पॉलिसी आने के बाद भी 500 के करीब ही ठेके खुल पाए थे। यानी एक साल से इस पूरी इंडस्ट्री पर बैक एंड फोर्थ दोनों सरकारों के बीच चल रहा है। manish sisodia ने यह भी दावा कर दिया है कि उनसे कहा गया था कि बीजेपी ज्वाइन अगर वो कर लें तो सीबीआई और ED के केस हटा दिए जाएंगे। मगर आप खुद सोचिए कि एक पॉलिसी के लागू होने या ना होने से एक पूरी इंडस्ट्री खतरे में आ गई है और उससे जुड़े लाखों लोग आज बेरोजगारी के फंदे पर झूलते हुए से दिख रहे हैं। अब देखना यह है कि एक सितंबर से जब सब दुकानें सरकारी हो जाएंगी तब हालात कैसे होंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई और आप हमारी तमाम वीडियोस को पसंद करते रहे हैं तो हमारे YouTube चैनल पर जाइए और हमको सब्सक्राइब करके ज्वाइन पर क्लिक कीजिए। आपको हमें कैसे सब्सक्राइब करना है ये देखने के लिए डिस्क्रिप्शन लिंक में जाएं। देखने के लिए शुक्रिया।